मामूली बात को लेकर गहराया विवाद एक शख्स के मौत का कारण बन गया है। जी हां, दिग्रस तहसील के आरंभी गांव में सोमवार शाम को दो लोगों के बीच हुई हाथापाई की घटना सामने आई है, जिसमें एक शख्स ने दूसरे के सर पर भारी भरकम सेंटरिंग पट्टी दे मारी, जिसके बाद जख्मी शख्स को दिग्रस ग्रामीण अस्पताल में उपचार के लिए दाखिल तो किया गया, लेकिन उपचार के दौरान ही उसकी रात करीब साढ़े नौ बजे मौत हो गई। इस संदर्भ में दिग्रस पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार आरंभी निवासी 28 वर्षीय मृतक रामेश्वर प्रेम सिंह पवार रोजाना अपने ही गांव के गजानन राजाराम राठौड़ के मोबाइल पर लगातार कॉल कर उसे परेशान कर रहा था, जिस वजह से सोमवार को दोनों में पहले तो बहुत कहा सुनी हुई और ऐसे में विवाद गहराने से गुस्से में आकर दोनों एक दूसरे से मारपीट करने लगे। इस बीच आरोपी गजानन राठौड़ ने मृतक रामेश्वर पवार के सर पर भारी भरकम सेंटरिंग पट्टी दे मारी। इसके अलावा दर्ज मामले की शिकायत में 42 वर्षीय आरोपी दीपक राजाराम राठौड़, 38 वर्षीय मानिक राजाराम राठौड़ और 17 वर्षीय गजानन योगेश गजानन राठौड़ ने रॉड और लाठी से हमला किया, जिसमें जख्मी रामेश्वर ने दम तोड़ दिया। इस आशय की शिकायत भारत बद्री पवार ने दिग्रस पुलिस में दर्ज की है। इस मामले में घटनास्थल पर पहुंचकर दिग्रस पुलिस ने पंचनामा कर मृतक रामेश्वर की डेड बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए ग्रामीण अस्पताल रवाना किया। पोस्टमार्टम के बाद परिजनों को डेड बॉडी सुपुर्द कर दी गई। मृतक के पश्चात परिवार में मां बाप, पत्नी सहित दो बच्चे भी हैं। इस मामले में दिग्रस पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज किया है। मालूम हो कि आरोपियों में शामिल एक नाबालिग आरोपी भी है, जिस पर जुवेनाइल जिस पर जुवेनाइल एक्ट के तहत कार्रवाई की जाएगी, ऐसी जानकारी सूत्रों ने दी है। इस दर्दनाक हत्या की जांच दिग्रस पुलिस स्टेशन के थानेदार Sonaji Amle, police head constable Ravindra Jagtap, Narendra Pud और ब्रह्मदेव टाले कर रहे हैं। BCN news के लिए दिग्रस से जुबेर खान की रिपोर्ट।